पाँच राज्यों में इस साल आखिर चुनाव हुए और इस चुनाव के बाद हमने देखा कि तीन राज्यों में बीजेपी ने बम्पर जीत हासिल की, लेकिन एक राज्य तेलंगाना जहाँ पर कांग्रेस को प्रचंड जीत मिली। शायद आपको याद होगा, रेवंत रेड्डी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि 9 तारीख को साढ़े दस बजे मैं सीएम का शपथ लूँगा और उन्होंने जो ये भविष्यवाणी की वो बिल्कुल सच हो गई। वहाँ पर कांग्रेस को भारी मतों से जीत मिली है। अब जानते हैं कि रेवंत रेड्डी का करियर कैसा होगा। राजनीतिक करियर को लेकर के काफी ज्यादा कयास लगाए जा रहे हैं। हालाँकि ये बात तो कहीं ना कहीं साफ है कि मुख्यमंत्री वही बनेंगे तेलंगाना के, लेकिन उसके बाद किस तरह की प्रॉब्लम्स उनको हो सकती है या फिर एक अच्छे राजनेता वो तेलंगाना के लिए साबित होंगे, आज इसी के बारे में करेंगे आकलन। और हमारे साथ मौजूद है राकेश चतुर्वेदी जी।
जी।
आचार्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार खुशबू जी।
इंट्रोडक्शन से आपको पता चल गया होगा कि आज बात करेंगे रेवंत रेड्डी के बारे में।
जी। जी, बिल्कुल खुशबू।
रेवंत रेड्डी को लेकर के किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि अब तेलंगाना के अगले सीएम वो बनने वाले हैं और जिस तरीके से उन्होंने कांग्रेस को वहाँ पर जीत दिलाई है वो काबिले तारीफ है। किस तरीके से देखते हैं 2024 उनका कैसा रहेगा और मुख्यमंत्री पद पर जैसे ही वो बैठेंगे उसके बाद क्या कुछ राजनीति देखने को मिल सकती है?
जी। देखिए खुशबू जी, ज्योतिष एक ऐसा विषय है जिसकी प्रामाणिकता अगला प्रश्न खुद करता है।
हम्म।
और पुराने आपके प्रश्नों से शुरू करूँगा। आपको याद हो कि कुछ पॉलिटिकल एनालिसिस में हमने आपसे कहा था कि राहु राजनीति में प्रचंड दिलाता है और विशेष करके अगर पंचम हो जाए, लग्न में हो जाए या एकादश भाव में हो जाए।
हम्म। हाँ।
देखिए रेवंत रेड्डी जी की जो मेरे पास इंटरनेट के माध्यम, क्योंकि मेरे पास प्रमाणित कुंडली उनकी नहीं है, लेकिन उनका फोटो और जो चंद्र कुंडली उपलब्ध है उसके जो है सम्मिलित अध्ययन से जो मैं आपके पास तर्क रख रहा हूँ, पंचम भाव का राहु अद्भुत कॉन्फिडेंस देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यह अपने आप में इतनी शक्ति, आत्मशक्ति दे देता है कि पूछिए मत, इनके सामने लोग धराशायी अपने आप सरेंडर हो जाते हैं। दूसरा चीज, चतुर्थ भाव का मंगल, चतुर्थ भाव का मंगल जो है मातृत्व भाव से, यानी कि स्त्री तत्व से इनको अद्भुत शक्ति देता है।
हम्म।
अगर आप रिव्यू करेंगी जितना उस क्षेत्र को, तेलंगाना को, तो आप देखेंगी स्त्रियाँ और महिलाएँ इनके ऊपर अटूट विश्वास रखती होंगी, इनकी बातों पर इनसे जल्दी, बहुत जल्दी प्रभावित होती हैं और आक्रामक राजनीति का चेहरा है ये।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और आपने कहा कि इन्होंने ऐलान किया था, तो उसका एक मुख्य कारण है कि इनकी कुंडली में सूर्य और शुक्र का एक साथ महालक्ष्मी योग का निर्माण करना। और आपसे दूसरी चीज की प्रामाणिकता हो गई खुशबू जी कि मैंने आपको याद हो कि सूर्य को कहा था सूर्य अगर लग्न में है तो राज सिंहासन तो देता ही देता है, चाहे वह सीधा राज सिंहासन पर बिठा दें या तो राज सिंहासन पर बैठे हुए का करीबी बना दे, आईएएस ऐसा बना दे कि जो बगल में वो सत्ता चलाए।
हम्म। देता है, वो तय है।
तो सूर्य लग्न में बैठ करके राहु पंचम होकर के इनको राजगद्दी, राजसत्ता सुख दे रहे हैं।
चलाएगा।
और राहु क्योंकि पंचम है, पंचम भाव का राहु अपने आप में अद्भुत शक्ति देता है। तो इनकी जो भविष्यवाणी स्वतः के लिए थी, माँ भगवती ने, माँ बगलामुखी ने स्वतः उसको सिद्ध किया है। और यह आने वाले समय में दक्षिण भारत में विशेष करके ये राजनीति के अद्भुत चेहरे साबित होंगे। और हो सकता है अगर कांग्रेस इनकी वैल्यू को समझती है तो शायद दक्षिण भारत के साथ-साथ यह कांग्रेस के उदय का जरिया होंगे। कहते हैं कि हमेशा सूर्य पूर्व से उदय होता है, लेकिन हो सकता है रेवंत रेड्डी कांग्रेस के सूरज को दक्षिण से उदय करवाने का प्रयास कर देंगे और उसमें एक सीढ़ी ये चढ़ चुके हैं।
मुझे एक वीडियो याद आया हमारा, हम दोनों बात कर रहे थे राहुल गांधी को लेकर, जिसमें आपने कहा था कि 2024 को 24 में उन्हें पारस का पत्थर का एक टुकड़ा मिलने वाला है।
जी जी जी
कहीं वो पारस का पत्थर का टुकड़ा रेवंत रेड्डी तो नहीं है?
एकदम बन सकते हैं। जो उनकी भाषा शैली है, जो उनका अप्रोच है, जो चाहिए आज के वर्तमान समय में युवा नेता के अंदर गुण चाहिए, वो हमें लगता है कि अगर रेवंत रेड्डी को वह वैल्यू मिले, वह स्थान मिले, तो एकदम वह पारसमणि साबित हो सकते हैं कांग्रेस के लिए।
जी। जी।
और जो कांग्रेस आज एकदम से पप्पू पनौती हो रखी है, वह कांग्रेस अपने आप में स्वर्ण आभूषण बन जाए और एक बार फिर से वापसी करे। और रेवंत रेड्डी की जो कुंडली है, विशेष करके अगर पार्टी भाव के लिए भी देखा जाएगा तो पार्टनरशिप भाव में, सप्तम भाव में खुशबू जी शनि बैठा हुआ है उनके। सप्तम भाव में शनि जो है वह अद्भुत अपने पार्टनर को बल देता। अब रेवंत रेड्डी का पार्टनर कौन है? उनकी पार्टी, उनकी सहभागिता किससे है?
पार्टी है कांग्रेस पार्टी के साथ।
पार्टी के साथ। तो जाहिर सी बात है उनका प्रभाव, उनका भाव, उनके ग्रह पार्टी को मजबूती देंगे और अद्भुत शक्ति देंगे। और एकदम आपने हमें भी याद दिला दिया कि 100% अगर वर्तमान समय में देखा जाए राहुल गांधी के लिए कोई पारसमणि बन सकता है तो वह रेवंत रेड्डी ही हैं और कोई नहीं दिख रहा है अभी।
बिल्कुल। आचार्य जी, जैसा कि आकलन हम कर रहे हैं, जैसा कि आपकी भविष्यवाणी कहती है, उस हिसाब से रेवंत रेड्डी जो है उनको राजयोग मिल चुका है, लगभग मिल चुका है और राज तिलक भी होगा।
जी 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 जी
लेकिन कहते हैं कि सफलता पाना जितना मुश्किल है, उसे बनाए रखना और भी ज्यादा मुश्किल है।
जी
तो जब वो सीएम बन जाएंगे, क्या उनकी लाइफ जो है, उनका राजनीतिक लाइफ जो है वो समतल चलेगा, लाइक बिल्कुल ग्राफ सीधा रहेगा, या फिर ग्राफ ऊपर नीचे उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं?
जी देखिए, रेवंत रेड्डी जी की कुंडली के बारे में एक चीज मैं स्पष्ट बता दूं, जो मेरे पास चंद्र कुंडली उपलब्ध है खुशबू जी, उसके अनुसार सूर्य, चंद्रमा, बुध और शुक्र एक साथ चार ग्रह जो हैं वह लग्न में ही बैठे हुए हैं और शुक्र स्वग्रही है।
हम्म। हम्म।
शुक्र स्वग्रही हो पर भौतिकता और राजसत्ता का चरम सुख दिलाता है, यह देखिएगा।
हम्म।
और इनके अंदर चंद्रमा भी लग्न में बैठ करके इनके समय समय पर इनके अंदर वह शालीनता, वह आकर्षण भाव भी देता है, जो कि राजनीति के लिए बहुत जरूरी है। और हमें लगता है कि रेवंत रेड्डी वह एक नया चेहरा निखर करके आएंगे जो राजनीति को एक नई दशा और दिशा देने में कामयाबी हासिल करेंगे और शुभता भी कांग्रेस को प्रदान करेंगे।
लोकसभा चुनाव को लेकर बात कर लेते हैं, क्योंकि जैसे विधानसभा चुनाव में हमने देखा काफी ज्यादा पॉपुलैरिटी मिली और उनके खुद के दम पर उन्होंने तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बना दी है।
जी। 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 जी।
क्या लगता है 2024 में जब लोकसभा चुनाव होंगे तो जिस तरीके से इन्होंने राज्य में अपने आप को निखारा है, वो निखरता इनके लिए इनका लोकसभा में भी देखने को मिलेगा और कांग्रेस को सफलता मिलेगी?
जी। देखिए, शुरुआत में ही खुशबू जी हमने कहा कि दक्षिण भारत में हो सकता है कांग्रेस का और तेजी से सूर्योदय करें, और उसका एक मूल हिंट मैंने यही लोकसभा को रखकर ही दिया था और आपका प्रश्न ही अब सीधा आ गया उस पर।
हम्म।
तो मैं स्पष्ट कर दूं कि 2024 में जो मैं आपसे चर्चा भी कर रहा था शो के शुरू होने से पहले कि कांग्रेस के उदय के लिए एक पारस चाहिए था और लगभग दक्षिण भारत का तो वह पारसमणि मिल ही गया है उनको। 2024 में तेलंगाना ही नहीं, दक्षिण भारत में रेवंत रेड्डी का प्रभाव रहेगा और देखिएगा कि पिछले 2019 चुनाव से ज्यादा सीटों के साथ वहां कांग्रेस अपने आप को स्थापित करेगी। दक्षिण भारत में रेवंत रेड्डी लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस को एक स्तंभ बनकर खड़े हुए रहेंगे कांग्रेस के लिए और वहां पर उनको बल प्रदान करते हुए दिखाई देंगे। खुशबू जी,
मतलब कुल मिलाकर देखा जाए आचार्य जी तो कांग्रेस के हाथ में सच में एक पारस का पत्थर मिल चुका है, एक टुकड़ा मिल चुका है, बस उन्हें उसे समझने की जरूरत है, उसे और संभालने की जरूरत है।
बिल्कुल, बिल्कुल, और संभालने की जरूरत है। बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल। तो रेवंत रेड्डी को लेकर के हम बात कर रहे थे और राजनीतिक करियर उनका काफी ज्यादा बेहतर होने वाला है जिस हिसाब से ये यहाँ पर बताया जा रहा है।
जी। जी।
तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और भी राजनेताओं के बारे में जानने के लिए कैसा रहेगा उनका राजनीतिक करियर, लोकसभा चुनाव में कितनी सफलता मिल सकती है या फिर उन्हें हार का सामना करना पड़ सकता है, ये जानने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और हम दोनों को इजाज़त दीजिए।
नमस्कार।
नमस्कार।